हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार के इन चार बड़े शहरों में बनेंगे रिंग रोड, केंद्र सरकार ने दी हरी झंडी। जी हां, बिहार के चार शहरों में रिंग रोड बनाने पर केंद्र सरकार ने सैद्धांतिक सहमति दे दी है। बिहार सरकार के प्रस्ताव को हरी झंडी देते हुए केंद्र सरकार ने एनएचएआई को गया, दरभंगा, मुजफ्फरपुर व भागलपुर में रिंग रोड के लिए फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करने को कहा है। इसके बाद इन शहरों में रिंग रोड का खाका तैयार किया जाएगा। आपको बता दें कि रिंग रोड का विधिवत प्रस्ताव लेकर सूबे के पथ निर्माण मंत्री नितिन नबीन ने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की थी। अगली बड़ी खबर, हेडमास्टर बहाली के लिए इकतीस मई को होगी परीक्षा। उच्च माध्यमिक विद्यालयों में 6,421 पदों पर बीपीएससी के जरिए हो रही है बहाली। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि इस परीक्षा का आयोजन इकतीस मई 2022 मंगलवार के दिन ली जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि प्रशासनिक कारणों से परीक्षा की तिथि में परिवर्तन संभव है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीपीएससी ने राज्य सरकार के उच्च माध्यमिक विद्यालयों में 6,421 पदों पर प्रधानाध्यापक के पदों पर बहाली निकाली है। इन प्रधानाध्यापक के लिए पैंतीस हजार रुपये वेतनमान निर्धारित किया गया है। इस पद के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, जिसमें डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में बीएड के संयुक्त प्रवेश परीक्षा 23 जून को 17 मई तक होगा ऑनलाइन आवेदन। पांच विषय से 120 प्रश्न पूछे जाएंगे। जी हाँ, बीएड सत्र 2022-24 में संयुक्त प्रवेश परीक्षा 23 जून को होगी। इसके लिए 17 मई तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, जबकि लेट फाइन के साथ 21 मई तक ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किया जाएगा। इस बार भी परीक्षा के लिए ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय को नोडल विश्वविद्यालय बनाया गया है। भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर के विद्यार्थी स्थानीय बीएड कॉलेज का चयन कर रहे हैं। बड़ी खबर, बिहार में मिला कोरोना का नया वेरिएंट, ओमिक्रॉन से 10 गुना अधिक है खतरनाक बी ए पॉइंट वन टू, स्वास्थ्य विभाग की नींद उड़ी। जी हाँ, बिहार में कोरोना का नया वेरिएंट मिलने से हड़कंप मच गया है। पटना के आईजीआईएमएस में डिटेक्ट नया स्ट्रेन B A point one two तीसरी लहर के बी ए पॉइंट टू वेरिएंट से 10 गुना ज़्यादा खतरनाक बताया जा रहा है। इस नए वेरिएंट के मामले देश में काफ़ी कम है। दिल्ली में इसके एक दो मामले सामने आए हैं। विशेषज्ञों की माने तो बी ए पॉइंट वन टू सबसे पहले यूएस में डिटेक्ट हुआ था। ऐसे में बिहार में इस वेरिएंट के मिलने से स्वास्थ्य विभाग की नींद उड़ गई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली संकट एक से दो दिनों में होगा खत्म, मंत्री विजेंद्र यादव ने कही ये बात। जी हाँ, प्रचंड गर्मी के बीच बिहार में भी बिजली का संकट गहराता हुआ नजर आ रहा है। राजधानी पटना समेत कई जिलों में लगातार पावर कट देखने को मिल रहा है और बिजली संकट को लेकर ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव का ताजा बयान सामने आया है। मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा है कि बिहार में अगले एक से दो दिनों में बिजली संकट खत्म हो जाएगा। मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि बिहार में फिलहाल जितनी बिजली की जरूरत है उससे 1000 मेगावाट कम बिजली मिल पा रही है, लेकिन अगले एक से दो दिनों में यह समस्या दूर कर ली जाएगी। विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि आज नवीनगर बिजली यूनिट से बिहार को बिजली मिलने लगेगी। एक यूनिट से आपूर्ति शुरू होने की वजह से लगभग 600 मेगावाट बिजली मुहैया हो पाएगी। इससे बिहार के उन इलाकों में बिजली सप्लाई की जाएगी जहां अब तक थोड़ी कमी है। अगली बड़ी खबर, बिहार प्रदूषण नियंत्रण परिषद का आदेश, नदी किनारे अब नहीं खोले जाएंगे ईंट भट्टे। जी हाँ, बिहार में पर्यावरण संरक्षण को मद्देनजर रखते हुए अब गंगा व अन्य नदियों के किनारे अब नए ईंट भट्टे नहीं खोले जाएंगे। इसके साथ ही एक किलोमीटर के दायरे में दूसरा ईंट भट्टा भी नहीं होगा। वहीं राष्ट्रीय राजमार्गों से ईंट भट्टे की दूरी 200 मीटर और फोर लेन से 300 मीटर से ज्यादा रखनी होगी। बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। प्रदूषण नियंत्रण परिषद के आदेश में नदी, राजमार्ग और आबादी के नजदीक नए ईंट भट्टा खोलने पर रोक लगाई गई है। हालांकि इस आदेश से पुराने ईंट भट्टे पर असर नहीं पड़ेगा। इन क्षेत्रों में पहले से चल रहे पुराने ईंट भट्टे को पहले से तय मानकों का ही पालन करना होगा। वहीं नए ईंट भट्टे खोलने के मानकों पर सख्ती बरती जा रही है। अगली बड़ी खबर, पटना में अब रोड के हिसाब से चलेंगे ऑटो और ई रिक्शा, ट्रैफिक जाम और प्रदूषण से होगा बचाव। जी हाँ, बिहार की राजधानी पटना को जाम एवं प्रदूषण से निजात दिलाने के लिए अब पटना परिवहन विभाग नया प्लान बनाने जा रहा है। अब शहर से किस रोड पर कितने ऑटो चलेंगे वह किस रंग के होंगे, इसका निर्धारण किया जाएगा। परिवहन विभाग ने इसको लेकर कवायद भी शुरू कर दिया है। साथ ही अब ऑटो और ई रिक्शा को परमिट भी रोड के आधार पर दिया जाएगा। इसके साथ ही प्रत्येक रोड पर चलने वाले ऑटो और ई रिक्शा के लिए अलग से कोड का निर्धारण किया जाएगा। कोड के साथ साथ लोगो भी दिया जाएगा ताकि एक रोड का ऑटो दूसरे रोड पर नहीं चल सके। इससे अनावश्यक गाड़ियों से शहर के सड़कों को राहत मिलने की उम्मीद है, जिसमें जाम की समस्या में भी कमी आएगी। बड़ी खबर, बिहार में अगले दो दिनों बाद तेज आंधी बारिश के साथ ठनका गिरने की आशंका, मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। जी हां, अगले 48 घंटे में दक्षिण पश्चिम और मध्य बिहार में जबरदस्त लू चलने का आसार है। आईएमडी के पूर्वानुमान के मुताबिक 30 अप्रैल और 1 मई को 40 किलोमीटर प्रति घंटे की हवा के साथ बारिश होने की संभावना है। ठनका गिरने की भी आशंका है। आईएमडी ने आपको बता दें कि भीषण गर्मी ने शहर के अस्पतालों में मरीजों की संख्या अचानक बढ़ा दी है। ओपीडी में आने वालों में सबसे ज्यादा संख्या बच्चे व बुजुर्गों की है। मेडिसिन ओपीडी में सबसे ज्यादा मरीज आ रहे हैं। इनमें आंखों में सूखापन व लाल होने की समस्या बढ़ गई है।
तेज धूप और दूषित खान पान से मरीज सर्दी व खांसी से पीड़ित होकर अस्पताल आ रहे हैं। खासकर पीएमसीएच व आईजीआईएमएस के शिशु वार्ड भर गए हैं। दोनों ही अस्पताल के मेडिसिन विभाग के ओपीडी में गर्मी के सर्दी, खांसी व बुखार से पीड़ित मरीजों की संख्या बीस फ़ीसदी बढ़ गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार के चाय को मिलेगी राष्ट्रीय पहचान, कृषि मंत्री और सचिव चाय कारोबारियों के साथ करेंगे मंथन। जी हाँ, बिहार में पैदा होने वाले चाय को जल्द ही राष्ट्रीय पहचान मिलेगी। यहाँ उत्पादित होने वाले चाय के लिए खास लोगो तैयार किया जा रहा है। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि बिहार की चाय को राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए भारतीय चाय बोर्ड को पत्र भेजा गया है। देश में चाय के उत्पादन, प्रसंस्करण व घरेलू व्यापार के साथ साथ निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बने भारतीय चाय बोर्ड में बिहार को छोड़कर चाय उत्पादन करने वाले दूसरे राज्यों के प्रतिनिधि पहले से शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पहली बार हुई पक्षियों की गिनती, राज्य में 202 प्रकार के मिले पैंतालीस हजार एक सौ तिहत्तर पक्षी। जी हाँ, बिहार में 202 प्रजातियों के पैंतालीस हजार एक सौ तिहत्तर पक्षी निवास करते हैं। राज्य के अड़सठ वेटलैंड में पहली बार पक्षियों की गिनती में यह संख्या सामने आई है। पक्षियों की गिनती में 140 घंटे 22 मिनट लगे। गणना के मुताबिक सबसे ज़्यादा जलीय पक्षियों की 80 प्रजातियां हैं, जिनकी संख्या करीब उनचालीस हजार नौ सौ सैंतीस है। इसके अलावा जलीय प्रकृति से जुड़ी पक्षियों की इक्कीस प्रजातियां और स्थलीय पक्षियों की 101 प्रजातियां पाई गई है। अगली बड़ी खबर, पूर्णिया में अब नहीं होगी प्रसूता और बीमार बच्चे की मौत, 30 मिनट में मरीज तक पहुंचेगी मोटर बाइक एम्बुलेंस। जी हाँ, अगर आप सुदूर गांव के दुर्गम इलाके में हैं जहां चार पहिया वाहन नहीं पहुंच सकते हैं तो बस एक फोन कीजिए और 30 मिनट में मोटर बाइक एम्बुलेंस हाजिर हो जाएंगे। पूर्णिया जिले में मरीजों तक मोटर बाइक एम्बुलेंस पहुंचेगी। बाढ़ प्रभावित चार प्रखंडों बयासी, बेसा, आमोर और डगरुआ में गर्भवती और नवजात को इसका लाभ मिलेगा। दरअसल वाहन के अभाव में यहां देरी होने पर कई बार प्रसूता और बीमार बच्चे की मौत हो जाती है। बाइक एम्बुलेंस से डेथ रेट को कम करने का प्रयास होगा। पूर्णिया जिले को छोड़कर ऐसी व्यवस्था कुछ जिले में है। एम्बुलेंस बाइक से चलेगी। एम्बुलेंस में मरीज के लेटने की व्यवस्था है। इसमें मास्क, ऑक्सीजन समेत बाकी जरूरी मेडिकल किट की व्यवस्था है। फिलहाल दस बाइक एम्बुलेंस को हरी झंडी देकर रवाना किया गया है। पूर्णिया आकांक्षी जिलों में शुमार है। हाल के कुछ वर्षों में बेहतर प्रदर्शन के बाद पूर्णिया जिले को आठ करोड़ का इनाम मिला है। अगली बड़ी खबर, कम हो सकती है पेट्रोल और डीजल की कीमत। सभी राज्य सरकारों से पीएम मोदी ने वैट घटाने की अपील की। जी हां, देश में पेट्रोल और डीजल की कीमत से लोग काफी परेशान हैं। पेट्रोलियम पदार्थ की कीमत बढ़ने से कई सामानों के दाम बढ़े हैं, जिससे महंगाई की मार लोगों को झेलनी पड़ रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने सभी राज्यों की सरकार से वैट घटाने की अपील की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि छह महीने लेट ही सही, लेकिन अब राज्य सरकार तेल पर टैक्स घटा ले, जिससे थोड़ी राहत लोगों को मिलेगी। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल कोरोना को लेकर सभी राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ मीटिंग कर रहे थे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सहित अन्य प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी प्रधानमंत्री से सीधे जुड़े हुए थे। दरअसल यह मीटिंग कोरोना के हालात पर चर्चा के लिए रखी गई थी। इस दौरान सभी राज्यों के सीएम ने अपने अपने प्रदेश के हालात को वीसी के ज़रिए रखा। सभी सीएमओ की बातों को सुनने के बाद पीएम मोदी ने अपनी बातें रखी। इस दौरान बढ़ते पेट्रोलियम पदार्थ के दामों का भी ज़िक्र किया गया। इस पर पीएम मोदी ने कहा कि आर्थिक फैसलों में केंद्र और राज्य सरकारों में तालमेल ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को देखते हुए केंद्र सरकार ने नवंबर माह में एक्साइज ड्यूटी में कटौती की थी। उस वक्त राज्य सरकार से भी वेट घटाने को कहा गया था। उस वक्त कुछ राज्यों ने केंद्र सरकार की बात मानी और लोगों को राहत भी दी गई, लेकिन कुछ राज्यों ने ऐसा नहीं किया। अगली बड़ी खबर, सहारा इंडिया के निवेशकों के लिए अच्छी खबर, पैसा लौटाने के लिए सुब्रत राय को हाईकोर्ट में हाजिर होने का निर्देश। जी हाँ, सहारा इंडिया में यदि आपने पैसा जमा किया है तो यह खबर आपके लिए है। सहारा इंडिया के निवेशकों को पैसा लौटाने को लेकर पटना हाईकोर्ट ने बड़ा आदेश दिया है। अगली सुनवाई में सहारा कंपनी के संस्थापक सुब्रत राय को स्वयं कोर्ट में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। पैसे का भुगतान को लेकर दायर हस्तक्षेप याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने यह आदेश दिया है। बता दें कि सहारा इंडिया के विभिन्न स्कीमों में लोगों ने पैसा लगाया था, लेकिन भुगतान आज तक नहीं हुआ है। अपने पैसों को लेकर करीब 2000 से अधिक लोगों ने याचिका दायर की है। इस हस्तक्षेप याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने बड़ा आदेश दे दिया है। और अंत की बड़ी खबर, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र के लिए नामांकन प्रक्रिया 2 मई से शुरू, पीजी के लिए 1 जुलाई से आवेदन। जी हाँ, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र 2022-23 में नामांकन की प्रक्रिया तेजी से चल रही है। पहले के सत्र को नियमित करना बड़ी चुनौती है। नामांकन के लिए बीएन कॉलेज को नोडल कॉलेज बनाया गया है। पीयू में स्नातक नए सत्र में नामांकन के लिए 2 मई से ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म 4 जून तक भर सकते हैं। लिखित प्रवेश परीक्षा 18 जून को होगी। एक ही आवेदन पर छात्र सभी कॉलेजों के लिए योग्य होंगे। वहीं इसी तरह पीजी रेगुलर कोर्स के लिए 1 जुलाई 2022 से आवेदन फॉर्म भरा जाएगा। अंतिम तिथि 20 जुलाई है। पीजी रेगुलर के लिए जिस विषय में लिखित परीक्षा के आधार पर नामांकन होंगे, उन विषयों की लिखित परीक्षा की 25 और 26 जुलाई को होगी।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में बढ़ते हुए कोरोना के मामले को देखते हुए राज्य सरकार को नए गाइडलाइन जारी करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।